हलो दोस्तों मेरा नामे संधीप ओड़ टिकनिकल संधीप यूट्यू चानल में आप सभी का स्वागते दोस्तों अजके वीडियो में हम बात करने वाले हैं शेर्चाट एप की प्राइवसी सेटिन्स के बारे में तो जी हा दोस्तों आजके इस वीडियो में मैं आपको share chat app की privacy settings के बारे में बताने वालों तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं लेकर आगे मनने से पहले छोटी से कर देगा तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो चलिए दोस्तों privacy setting में जाने के लिए simply हमें पहले यहां पर अपना share chat app ओपन करने बाद हमें यहां पर profile option पे क्लिक कर देना है तो कुछ इस तरीके से हमारी profile यहां पर आ जाएगी और उसके बाद देखिए यहां पर हम यहां पर option देख पा रहें तो privacy setting में पहला option है who can see my follower list याने कि आपकी follower list कौन-कौन देख सकता है यह आप यहां से set कर सकते हैं चलिए फिलाल मैंने यहां पर all followers पे set किया हुआ है और दोस्तों आपको यहां पर आपकी follower list किसी को भी नहीं दिखानी है तो यहां पर आपको क् टिक लगा देना है ठीक है तो इस तरीक से आपको no one पे click कर देना है तो कोई भी आपकी follower list नहीं देख पाएगा और उसके बाद का option है mutual followers तो यहां पर देखें इसका मतलब है कि आपसी followers तो दीके आप आपसी followers को यहां पर आपकी follower list दिखाना चाहते है तो इस पे click कर है ठीक है तो चलिए यहां से privacy settings के दो नंबर वाले option के बारे में बात करेंगे दो नंबर वाला option क्या है who can see my following list आपकी following list कौन-कौन देख पाएगा आप यहां से set कर सकते हैं तो यहां पर अगर आपकी following list यानि कि आप कौन से लोगों को follow कर रहे है यहां सभी को दिखाना चाहती कि आपने कौन-कौन से लोगों को follow किया है तो यहां से आप all followers कर देंगे सभी आपके followers देख पाएंगे आपकी following list को और उसके बाद देखिए mutual followers तो यहां से तीसरा option है who can tag me in post यानि कि post में आपको tag कौन-कौन कर सकता है अब देखिए यहां से देखिए मैंने यहां पर public करा हुआ है तो अगर आप चाहते कि कोई भी आपको यहां पर tag करें तो यहां पर public कर देंगे ठीक है और उसके बाद देखिए यह option का क्या मतलब है इसके बार लो कर रहे और उसके बाद आपके contacts तो ऐसे सभी लोग आपको post में tag कर पाएंगे और देखिए इस option का क्या मतलब है my contacts and people I follow तो देखिए जिन लोगों को आप follow कर रहे हो और आपके contacts तो यह लोग आपको tag कर पाएंगे ठीक है तो यहां से आप sit करना चाहो तो इस पीडिक लागा देंगे और उसके बाद देखिए first option है कि no one यानि को कोई भी tag नहीं कर पाएगा और उसके बाद देखिए यहां पर देख सकते block list अगर आप यहां पर share chat पे किसी को block करते हो तो यहां पर show करेगा और यहां से आप unblock वगेरा करना चाहो तो unblock कर सकते हो तो उसके बा प्रोसेस करने के लिए कहता है उस तरह की से आपको option follow करने और अगर आपको account delete करना दे इस तरह के आप account delete कर पाएंगे चलिए दोस्तों I hope यह जो मैंने आपको privacy settings के बारे में इन option के बारे में बताया है यह कुछ मैंने समझाए यह आप समझ गयोंगे फिर भी आपका कोई स प्रेक्शन आपको समय समय पर मिलते रहेगी और आधर तो वीडियो यूसपूल लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर देजएगा और वीडियो को लाइक भी जरूर कर देगा तो चलिए ठीक है फिलाल के लिए इतना ही मिलते है अगले वीडियो में तब तक के तक केर और गूद बाइ